आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम लाजवाब सी Dal Palak. सर्दियों में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एकदम आसान सी रेसिपी के साथ ये Dal Palak बनाना बताया है। ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। Dal Palak बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1/2 Cup chana dal और 1/2 कप तुअर की दाल ली है, जिसे हम Arhar/ की दाल भी कहते हैं। आप अपने पसंद की कोई भी दाल ले सकते हो। टोटल मैंने 1 कप दाल ली है। दाल को 2-3 बार अच्छे से पानी से धो लेंगे और 1 घंटे के लिए भिगाने रख देंगे, जिससे दाल अच्छे से फूल जाए। और हमने यहाँ पर लिया है 150 ग्राम के करीब पालक। पालक को मैंने 2-3 बार अच्छे से धो लिया था। अब इसे एकदम बारीक काटना है। जितना आप बारीक काट सकते हो उतना काट लीजिएगा। कप में देखेंगे तो ये करीबन 2 से 2.5 कप के करीब बारीक कटा हुआ पालक है। दाल को भिगाए हुए 1 घंटा हो गया है। दाल अच्छे से फूल गई है। अब हम इसका पानी हटाकर कुकर में ट्रांसफर कर देंगे। अब हम इसमें करीबन 2.5 से 3 कप पानी डाल देंगे। दाल के 1 इंच ऊपर तक पानी रहे इतना पानी आप डाल लीजिए। पानी हम बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच नमक, 1 तेज पत्ता, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का और 1 बड़ी इलायची डाल दी है। आपके पास बड़ी इलायची ना हो तो 2 छोटी इलायची भी डाल सकते हो। 1 छोटा चम्मच घी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा दीजिए। और अब हम मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 सीटी आने देंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। फिर कुकर में से प्रेशर रिलीज होने पर इसे ओपन करेंगे। तो चलिए तब तक हम मसाला बना लेते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में मैंने 2 बड़े चम्मच देसी घी लिया है। घी में दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, बाकी इसकी जगह इस वक्त तेल भी लिया जा सकता है। इसमें मैंने 1 छोटा चम्मच ज़ीरा डाल दिया है और 2 पिंच हींग डाल दी है। अब हमने 1 बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है। लहसुन को हम मीडियम लो फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे। इसे ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा भून लेंगे ताकि घी में लहसुन भून लेने से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। देखिए जैसे ही लहसुन भुनना शुरू हो जाएगा, हमने यहाँ पर 2 मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं। प्याज को हम मीडियम हाई फ्लेम पर करीबन 2 से 3 मिनट के लिए भूनेंगे या जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज को भूनते हुए 2-3 मिनट हुआ है। इसी वक्त हम इसमें 1 छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। मैंने यहाँ कम तीखी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। यदि आप तीखी वाली हरी मिर्च लें तो एक ही लीजिएगा। तो हम अदरक हरी मिर्च को भी अच्छे से भून लेते हैं प्याज के साथ करीबन 1 से 2 मिनट के लिए। और ये लीजिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है। प्याज भी पूरी तरह सॉफ्ट हो गया है, हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। अब हमने यहाँ पर 2 मीडियम साइज के कटे हुए टमाटर लिए हैं। साथ ही मसाले डाल देंगे। 1/4 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है, साथ ही स्वाद के अनुसार नमक ले लीजिएगा। और अब हम मीडियम हाई फ्लेम पर टमाटर और मसालों को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि टमाटर पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और मसालों के किनारों से घी अलग नहीं होने लग जाता है। आप इसमें पानी डाल दीजिए ताकि आप मसालों को बहुत अच्छे से भून सकें और वो अच्छे से फूल भी जाएंगे। तो बस हमें इसकी भुनाई बहुत बढ़िया से कर लेनी है। और ये लीजिए, मसाला अच्छे से भुन गया है, टमाटर पूरी तरह सॉफ्ट हो गया है, मसालों के किनारों से घी अलग हो रहा है। तो इस वक्त हम इसमें ये सारा बारीक कटा हुआ पालक डाल देंगे। आप चाहें तो पालक की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हो। मैंने यहाँ पर पालक का अच्छे से इस्तेमाल किया है ताकि ये एकदम पौष्टिक बने। अब हम पालक को अच्छे से मिक्स कर देंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। ये देखिए, पालक अच्छे से सिकुड़ गया है। अब हम इसे ढककर दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे धीमी आंच पर। तब तक हम दाल को चेक कर लेते हैं। मैंने मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था। अब हम दाल को चेक कर लेते हैं। तो आप चना दाल को चेक कर लीजिए, ये देखिए एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसके जो खड़े मसाले हैं उनको हटा देंगे, उनका फ्लेवर दाल में आ चुका है। और अब हम चम्मच के पीछे वाले भाग से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लीजिए, दाल तैयार हो चुकी है और चना दाल दिख भी रही है। हमें इसी तरह की दाल चाहिए। पालक को पकाते हुए हमें दो से तीन मिनट हो गया है। तो बस इस वक्त हम इसमें ये उबली हुई सारी दाल डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इस तरह से दाल पालक बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। और ये लीजिए, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। तो आप इसमें गर्म पानी डाल दीजिए। मैंने जिस कुकर में दाल को उबाला था उसी कुकर में पानी डालकर दाल में डाल दिया है। दाल की कंसिस्टेंसी गाढ़ी पतली जैसी आपको पसंद हो, आप अपने हिसाब से उसमें पानी डाल दीजिएगा। और ये देखिए, ये मुझे बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी लग रही है। तो बस अब हमें दाल को एक उबाल आने देना है, उसके बाद बस दो मिनट ही पकाना है। दाल में उबाल आ गया है, बस धीमी आंच पर इसे दो मिनट पकने दीजिए। दो मिनट हो गए हैं, अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस दाल पर लगाएंगे एक शानदार सा तड़का। तो इसके लिए मैंने तड़का पैन में दो बड़े चम्मच घी गर्म होने के लिए रख दिया है। घी गर्म हो गया है, हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा अच्छे से चटक गया है। अब हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है। ऊपर से लहसुन का तड़का बहुत ही टेस्टी लगता है। लहसुन को हम धीमी आंच पर भून लेंगे या जब तक इसका हल्का सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता है। ये देखिए, लहसुन हमारा बहुत अच्छे से भून गया है, घी हमारा गर्म है। इस वक्त हम इसमें डाल देंगे कुछ अदरक के जूलियंस, साथ ही दो सूखी लाल मिर्च डाल दी है, एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी और आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इन सबको हम गरम घी में अच्छे से भून लेंगे। इस वक्त भून लेने से ये कोई भी चीज़ें जलेंगी नहीं। ये तड़का हम दाल पर लगाकर मिक्स कर देंगे।
आप ये दाल पालक ज्वार बाजरा या मक्का की रोटी के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।